एक दफा का जिकर है, एक चोटा सा गाउ था, जहां एक बहादुर और हिम्मत वाला लड़का रहता था, राजू. उसका सपना था एक अनोखा सफरतेह करने का, जिसमें वो अपनी स्किल्स को समझ सके. उसका हमेशा से एक ख्वाप था, खोज करना, अन्जान जगों को एक्स्प्लॉव करना और दुनिया के अनोखे रास को सुलजाना. राजू को पढ़ने का बोहत शोक था, वो अपना ज्यादा वक्त लाइब्रेरी में गुजारता था. एक दिन, एक पुरानी किताब मिलती है राजू को, जिसका टाइटल थारहसे में परचाया. उसमें लिखा था कि इस किताब में छिपे हुए राज दुनिया के किसी कोड़े में मिलते हैं. राजू को यकीन हो जाता है कि ये किताब उसके सपने को पूरा करने का रास्ता है. राजू अपने दोस्त पिंकी से मिलता है और उन्हें अपनी कहानी सुनाता है. पिंकी को भी उसके साथ सफर करने की ख्वाइश होती है और वो दोनों मिलकर उस खोज में निकलते हैं। उनका सफर कठिन होता है लेकिन हर मुश्किल का वो मिलकर सामना करके आगे बढ़ते हैं। राजू और पिंकी एक पुराने जंगल में पहुँचते हैं, जहां उन्हें एक रहसे में गुफा दिखाई देती हैं। गुफा के अंदर एक छोटा सा दर्वाजा होता है, और जब राजू और पिंकी उसमें प्रवेश करते हैं, तो वे एक नए दुनिया में पहुँचाते हैं। वाहन के लोगों ने उन्हें अपना स्वागत किया और उन्हें उनके रहस्याओं के बारे में बताया। राजू और पिंकी के पास अब एक नई जिम्मेदारी थी उन रहास्यों को सुरक्षित रखना, किसी के हाथ ना आने देना। वो अपने मिशन में कामियाबी के लिए महनक करते हैं, लेकिन उनके पीछे एक शैतानी आदमी भी होता है, जिसका इरादा होता है उस रहस्य में किताब को चुरा लेना। सफर के दौरान, राजू और पिंकी अनेक जाननेवा मुश्किलों का सामना करते हैं, पर वो हिम्मत और सहास से उनका सामना करते हैं। वे अपने दोस्ती और एकता का साथ देकर सब मुश्किलों को पार करते हैं। गाउवाले राजू और पिंकी से मदद मांगते हैं। एक इंसानी जिस्म वाला भेडिया रोज रात को गाउव में तबाही मचाता था। गाउवाले बहुत परेशान रहते ही। राजू और पिंकी ने गाउवालों की मदद का फैसला लिया। उन दोनों ने मिलकर अपनी बहादुरी और एकता से उस खतरनाग भेडिये को गाउव से बहुत दूर भगा दिया। गाउवाले राजू और पिंकी का शुक्रिया अदा करते ही हैं। आखिर में राजू और पिंकी उस शैतान व्यक्ति को पकड़ लेते हैं। और उस रहस्य में किताब को सुरक्षित रखने में काम्याब हो जाते हैं। वो दोनों अपनी कहानी पूरे गाउव के साथ शैर करते हैं और उनका नाम गाउव में अमर हो जाता है।